नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको दिखाऊँगी कि मैं पुराने जो मेरे गमले रहते हैं उनकी मिट्टी को किस तरह से यूज़ करती हूँ। इसमें सरसों लगी हुई थी देखिए, तो इसकी जो ये मैंने इसमें नीचे की जो जड़ें सी रह गई हैं इसकी वो मैं हटा रही हूँ, पूरा सफाई कर दूँगी ऊपर से। और ये गमला मैंने काफ़ी दिन से ऐसे ही छोड़ रखा था ताकि थोड़ा सूख जाए। सुखाना ज़रूरी है मिट्टी को, तो इसलिए अब थोड़ा सूख गई है मिट्टी। और मिट्टी आप देख सकते हैं कितनी सॉफ्ट है। तो मेरे जो मैं प्लांट्स की मिट्टी रहती है वो जब मैं बनाती हूँ उस टाइम पे ही वो बिल्कुल अच्छी रहती है। उसमें अच्छे से मैं वर्मी कंपोस्ट मिक्स करती हूँ तो वो बिल्कुल सॉफ्ट ही रहती है। आप देख सकते हैं बिल्कुल भी हार्ड नहीं है मिट्टी ये। और मिट्टी का कलर भी आप देखिए कितना बिल्कुल अलग ही है, एकदम काला काला हो जाता है। तो अभी आप देखिए मैं इसको जैसे बहुत ही आराम से इसको मैं इसकी गुड़ाई सी कर रही हूँ तो बिल्कुल आराम से ये खुद रही है, बिल्कुल कोई भी मुझे प्रॉब्लम नहीं हो रही, बिल्कुल भी हार्ड नहीं है। जबकि इसमें मैंने एक हफ़्ते से बिल्कुल ऐसे ही छोड़ रखा है, इसको सूख गई है अच्छे से मिट्टी। तो ऐसी मिट्टी हमारे प्लांट्स के लिए बहुत अच्छी रहती है। आप देखिए बिल्कुल सॉफ्ट मिट्टी है और मैं चाहूँ तो ऐसे ही इसमें प्लांट लगा सकती हूँ, बहुत ही बढ़िया चलेगा क्योंकि इसमें पहले से ही भरपूर खाद है। एक तो जब मैं मिट्टी बनाती हूँ तो उस टाइम पे अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ और फिर महीने में भी मैं वर्मी कंपोस्ट डालती रहती हूँ। तो बहुत ही बढ़िया रिज़ल्ट मुझे हर प्लांट्स में मिल जाते हैं और कोई मैं ज़्यादा खाद रखती ही नहीं हूँ। तो आप देखिए कैसे एकदम सॉफ्ट मिट्टी है। लेकिन अभी मैं इसमें लगाऊँगी जो सब्जियों के बीज मैंने उगाए हुए हैं तो वो थोड़े बड़े हो गए अभी, तो मैं इस बड़े गमले में उनको आज शिफ्ट कर रही हूँ। तो उसके लिए मैं इसमें थोड़ा वर्मी कंपोस्ट और मिक्स कर लूँगी ताकि ग्रोथ अच्छी हो और बढ़िया एकदम और भी ताकतवर हमारी मिट्टी बन जाए। तो चलिए इसमें थोड़ा सा हम वर्मी कंपोस्ट मिक्स करते हैं। तो दोस्तों देखिए बड़ा गमला है, इसके लिए मैंने दो तीन मुट्ठी के लगभग ले लिए वर्मी कंपोस्ट, इसमें मैं मिक्स करूँगी। हमेशा इसको मिट्टी में डाल के अच्छे से मिक्स कर देना है, ऊपर ऊपर इसको इस तरह से छोड़ना नहीं है, मिट्टी में मिक्स हो जानी चाहिए ताकि ये नमी इसमें हमेशा बनी रहे। जितनी इसमें नमी बनी रहेगी उतनी ही बढ़िया इसका जो रिज़ल्ट है वो हमें देखने को मिलेगा। ऊपर डालेंगे तो सूख जाएगी खाद। तो इसमें बिल्कुल भी ज़्यादा भी अगर हमसे डल जाती है तो कोई हमारे प्लांट्स को नुकसान नहीं पहुंचता, क्योंकि पूरी तरह से बनी हुई खाद होती है, केंचुए द्वारा तैयार की जाती है। लेकिन अगर हम जैसे गोबरी खाद लेते हैं, अगर वो अच्छे से नहीं बनी है, तीन साल पुरानी नहीं है, तो उससे हमारे प्लांट्स जो होते हैं वो कभी-कभी जल भी जाते हैं, ख़राब भी हो जाते हैं अगर हम ज़्यादा उसको डाल दें तो। तो देखिए मैंने बिल्कुल मिक्स कर लिया और बिल्कुल काली हमारी मिट्टी हो गई है। और ये है तोरी के प्लांट काफ़ी बड़े हो गए हैं, तो इनको निकाल के मैं इनमें ही इसी गमले में लगा दूँगी चारों प्लांट, क्योंकि अभी गम, गमले मेरे पास थोड़ा कम है। तो बड़ा गमला है ये बीस इंच का, तो इसमें शायद ये चारों एक साथ चल जाएँगे। बाद में मुझे लगेगा तो मैं एक आध प्लांट कहीं और निकाल के इसमें से लगा दूँगी। तो इनको मैं लगा लेती हूँ।
दोस्तों, सब्जियों के सारे ही बीज मेरे ग्रो हो गए हैं और बहुत ही बढ़िया ये देखिए इनकी ग्रोथ बिल्कुल फिक्स टाइम है इनको लगाने का। अगर थोड़े फिर ज़्यादा बड़े हो जाते हैं तो इनको लगाना और निकाल के लगाना बहुत ही मुश्किल होता है, फिर मुरझा भी जाते हैं, ख़राब भी हो जाते हैं। तो इतने बड़े हों तो इनको लगा लेना चाहिए। तो पानी लगा दिया अच्छे से और अभी ये दो चार दिन में बिल्कुल सेट हो जाएँगे। दोस्तों, गमला भले ही छोटा है लेकिन इनको अच्छा खाना मिलेगा, अच्छा फर्टिलाइज़र मिलेगा तो इसमें ही ये बहुत ही बढ़िया ग्रोथ करते रहेंगे। इसी तरह मैं बाकी के प्लांट्स भी लगाऊंगी जगह देख देख कर। आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much, bye.